नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Bihar daroga new vacancy जो हमारा 2000 प्लस आने वाला है उसका जो है आपका Practice set डेली बेसिस पे जो है करवाया जा रहा है। अगर आप सभी लोग इस वीडियो को नहीं देख रहे हैं तो देखना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आने वाले Bihar daroga में आपका बेहतर जो है स्कोर हो सकता है। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं सेट नंबर फोर और इसके पहले का जो है आपका तीन सेट ऑलरेडी अपलोड है। अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, वहाँ से क्वेश्चन आपका बन सकता है। देखिए पहला प्रश्न है और इसमें दोस्तों आपका हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप इसको समझ सकते हैं। पहला प्रश्न है कि पुरातात्विक स्थल जो है इनाम गांव कहाँ पर स्थित है। देखिए इनाम गांव बात करेंगे तो ये आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर जो है डी सही आंसर हो जाएगा। यह भीमा नदी की सहायक नदी घोड़ के तट पर स्थित है। इनाम गांव में लगभग छत्तीस सौ से सत्ताईस सौ वर्ष पहले लोग रहते थे। ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला है गौतम बुद्ध की मृत्यु के तत्काल बाद किस बौद्ध परिषद को आयोजित किया गया था? किस बौद्ध परिषद को आयोजित किया गया था? इसका सही आंसर देखेंगे तो पहली बौद्ध सभा को दोस्तों यहाँ पर जो है एक तरीके से आपका आयोजित किया गया था। Option number D right answer हो जाएगा। अब देखिए आपको पता है कि बौद्ध संगीतियाँ जो है चार हुआ है, जिसमें से पहला जो आपका बौद्ध संगीति है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, दूसरा आपका जो है तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, तीसरा की बात करते हैं दो सौ पच, दो सौ पचपन ईसा पूर्व और जो चौथा आपका है वो आपका प्रथम शताब्दी में हुआ था। आगे प्रश्न है शुंग वंश का संस्थापक कौन था? बताइए क्या होगा आंसर। देखिए शुंग वंश का संस्थापक आप देखेंगे तो ये आपके हो जाएंगे पुष्यमित्र शुंग। ऑप्शन नंबर जो है तीसरे का ए राइट आंसर हो जाएगा। पुष्यमित्र शुंग जो है मौर्यों का सेनापति था। उसने मौर्य के अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या करके शुंग वंश की स्थापना किया था। आगे प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फोर, बोला कि जब हार निश्चित हो जाती थी तो डैश पुरुषों को साका यानी या शक नामक एक अनुष्ठान करना होता था, जो कि उनकी अंतिम लड़ाई थी, जिससे वे आपस या फिर जिससे वे वापस नहीं आ सके। सही आंसर आप देखेंगे तो ये आपका राजपूत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल था? देखिए अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में देखेंगे कौन राज्यपाल था, तो इसका उत्तर आप सभी लोगों ने कर दिया होगा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गयासुद्दीन तुगलक। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है पांचवे का सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए समझिएगा इसको अच्छे तरीके से। खिलजी वंश का संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी है ना, तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी था तथा इसकी हत्या जो है बारह सौ छियानवे ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने कड़ा मनिकपुर यानी इलाहाबाद में कर दिया था। आगे प्रश्न है कि कौन से युद्ध से विजयनगर साम्राज्य जो है इसका पतन हुआ था? विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ था, तो सही आंसर आप देखेंगे तो तालीकोटा युद्ध हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए तालीकोटा का युद्ध हुआ कब था, तो आपका तेईस जनवरी तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ में तालीकोटा का युद्ध हुआ था।
आगे है कि ब्रिटिश, बोला कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने पुर्तगालियों को किस युद्ध में हराया था? सही आंसर देखेंगे तो आपका हो जाएगा सुवाली का युद्ध हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है सेवन का डी सही आंसर हो जाएगा। देखिए सूरत शहर के पास एक गांव सुवाली में 29 से 30 नवंबर 1612 ईस्वी को ईस्ट इंडिया कंपनी और पुर्तगाली सेना के बीच जो है ये आपका हुआ था। इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी की जीत हुई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे। अगला हमारा है क्वेश्चन नंबर एट, बोल रहा है निम्न में से किस निम्न में से किस वायसराय ने अठारह सौ बयासी में हंटर कमीशन की नियुक्ति किया था? देखिए अठारह सौ बयासी में देखेंगे तो हंटर कमीशन की नियुक्ति की बात कर लेते हैं तो आपका लॉर्ड रिपन इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो इसका आंसर हमारा यहाँ पे ए सही उत्तर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। देखिए अब इसको समझिएगा, ब्रिटिश शासनकाल में चार्ल्स वुड घोषणा पत्र के आधार पर भारत में शिक्षा के क्षेत्र में हुई प्रगति की समीक्षा के लिए सरकार ने विलियम हंटर की अध्यक्षता में इस हंट इस आयोग का गठन किया था। अगला है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो इस टाइम कौन थे बताइएगा, तो ये हो जाएंगे जे बी कृपलानी हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा, जे बी कृपलानी। आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे, बोला कि यूनाइटेड किंगडम से संसद के सात सदस्यों का एक समूह था जिसे ब्रिटिश भारत के लिए संवैधानिक सुधारों का सुझाव देने के लिए गठित किया गया था। बताइए क्या होगा इसका उत्तर। देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो ये आपका साइमन आयोग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है सी सही उत्तर हो जाएगा, साइमन आयोग। आगे हमारा है क्वेश्चन नंबर अलेवन, बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है बांग्लादेश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? देखिए बांग्लादेश के साथ दोस्तों आपका सीमा साझा नहीं करता है। सही उत्तर देखेंगे तो ये आपका मणिपुर नहीं करता है, बाकी मेघालय करता है, असम करता है और त्रिपुरा भी इसमें आपका करता है। अगला प्रश्न है निम्न चोटियों में से कौन सी नेपाल हिमालय क्षेत्र में जो है स्थित नहीं है? स्थित नहीं है दोस्तों, देखिए ये आपका कामेट आपका स्थित नहीं है, बाकी अन्नपूर्णा है, उसके बाद लोहोत्से है, माउंट एवरेस्ट भी इसमें आपका शामिल है। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन देख लेते हैं। बोला कि अंशुपा है ना, अंशुपा झील डैश में स्थित है। अंशुपा झील देखेंगे तो ये आपको उड़ीसा में देखने को मिलता है। कहाँ पर? उड़ीसा में। ऑप्शन नंबर जो है तेरह का ए राइट आंसर हो जाएगा, उड़ीसा। देखिए अंशुपा झील उड़ीसा राज्य में लगभग दो वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, यह भी आप पॉइंट को याद रखिएगा। अगला कि पेन्नार नदी डैश का उद, उद्गम स्थल किस राज्य में स्थित है?
तो ये किस राज्य में देखने को मिलता है? तो ये आपको कर्नाटक राज्य में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका चौदह का डी सही आंसर हो जाएगा, कर्नाटक। दोस्तों उससे पहले आप सभी को बता दें, देखिए बिहार दरोगा के लिए आप सभी को बता दिया गया है कि टेलीग्राम पे ग्रुप बना दिया गया है और डेली बेसिस पे जो है आपका सेट करवाया जा रहा है। अगर आपको सेट लगाना है और एक बेहतर स्कोर करना है तो आप टेलीग्राम से ज्वाइन होकर सेट बना सकते हैं। आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए eight seven five six five four six five double three. आप इस पर जो है बिहार दरोगा लिख दीजिए, आपको जानकारी पूरा मिल जाएगा। अगला कि मृदा के लवणीकरण किस कारण से होता है, ये किस वजह से होता है? तो देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो आपको हो जाएगा अधिक सिंचाई की वजह से होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है पंद्रह का सी सही हो जाएगा। निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सी हमारी निकटतम ज्ञान आकाशगंगा यानी गैलेक्सी है? क्या होगा इसका उत्तर? देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपको हो जाएगा केनिस मेजर ड्वार्फ गैलेक्सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका सी सही उत्तर हो जाएगा। मंगल ग्रह सूर्य से डैश स्थान पर होता है। देखिए मंगल ग्रह जो है सूर्य से किस स्थान पर होता है? तो ये फोर्थ नंबर पे यानी चौथे नंबर पे होता है। ऑप्शन जो है सत्रह का हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सौरमंडल का दूसरा अगर हम बात कर लेते हैं, दूसरा जो आपका ग्रह है दोस्तों सौरमंडल का दूसरा छोटा ग्रह एवं पृथ्वी का दूसरा पड़ोसी ग्रह आप अच्छे से याद रखिएगा। और मंगल ग्रह की मिट्टी में लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण जो है इसका रंग लाल होता है। चलिए आगे हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एटीन, कौन सा एक ऐसा महाद्वीप है जिससे होकर कर्क भूमध्य और मकर रेखा गुजरती है? सही आंसर देखेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अफ्रीका जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। संविधान सभा का सदस्य कौन नहीं था? देखिए संविधान सभा का सदस्य कौन नहीं था तो इसमें देखेंगे तो महात्मा गांधी इसमें नहीं थे, बाकी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, सरदार पटेल थे और जी बी मावलंकर भी इसमें आपके शामिल थे। आगे प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 112 के क्लॉज वन के अनुसार निम्नलिखित में से किसे यह सुनिश्चित करने का उत्तरदायित्व तो सौंपा जाता है कि व्यय का वार्षिक विवरण संसद के दोनों सदनों के समक्ष जो है रखा जाए? बताइए क्या होगा इसका उत्तर। देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो आपका राष्ट्रपति हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा, राष्ट्रपति होगा। अब देखिए 21 नंबर आपको बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है भारत के संविधान के प्रस्तावना में उल्लिखित नहीं है? देखिए भारत के संविधान के प्रस्तावना में उल्लिखित नहीं है। उत्तर देखेंगे तो आपका समतावाद आपका दोस्तों नहीं है, बाकी बंधुत्व है, प्रभुता है और समानता भी इसमें आपका शामिल है। आगे प्रश्न है 22 नंबर, संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौहत्तर के अनुसार कराधान को प्रभावित करने वाले विधेयकों के लिए किसकी पूर्व अनुमति की आवश्यकता होती है? किसकी पूर्व अनुमति की आवश्यकता होती है? सही आंसर आप देखेंगे तो इसका सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा बताइएगा। देखिए सही आंसर हमारा 22 का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राष्ट्रपति दोस्तों, यहाँ पर प्रेसिडेंट, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। भारत के राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? सिंपल प्रश्न है। देखिए राज्यपाल की नियुक्ति आप देखेंगे तो ये राष्ट्रपति ही करता है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो यहाँ पर सी सही उत्तर हो जाएगा राष्ट्रपति। जनवरी 2022 तक राज्यसभा में असम को आवंटित सीटों की संख्या कितनी है? तो संख्या पूछ रहा है तो इसका उत्तर देखेंगे तो आपका यहाँ पे सात हो जाएगा। क्या होगा? सात। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा, सात हो जाएगा। सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? देखिए सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष देखेंगे तो ये आपके हो जाएंगे ओम बिरला। क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर हमारा जो है पच्चीस का सी सही आंसर हो जाएगा, ओम बिरला। अगला है कि पीआईएल का पूर्ण रूप क्या है? देखिए दोस्तों आपका आईपीएल भी स्टार्ट हो गया है, तो आईपीएल में भी आपका क्वेश्चन करंट अफेयर का बनता है, तो करंट अफेयर से समय तभी तो स्टार्ट हुआ है, अभी चलने दीजिए, उसके बाद आपका लास्ट में ही कुछ करंट अफेयर वहाँ से बहुत बेहतरीन बनता है, कौन विजेता है कौन हारा है, उसके बाद ऑरेंज कप, तो ये सब आपका वहाँ से क्वेश्चन बनेगा। इसका उत्तर देखेंगे तो आपका पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका यहाँ पर 26 का ए सही उत्तर हो जाएगा। आगे हमारा 27 नंबर क्या है? निम्नलिखित में से वह कौन सा पहला क्षेत्र था जो स्वतंत्रता के बाद भारत का अंग बना? स्वतंत्रता के बाद जो है भारत का अंग बना है, तो इसका सही आंसर आप 27 का देखेंगे तो दादर और नगर हवेली हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है 27 का सी सही उत्तर हो जाएगा, दादर और नगर हवेली होगा। अगला हमारा है 28 नंबर बोल रहा है निम्नलिखित में से किसकी स्थापना भारतीय संविधान के अनुच्छेद के अधीन निश्चित उपबंध के अनुसार जो है किया गया है? निश्चित उपबंध के अनुसार किया गया है, बताइएगा क्या होगा इसका उत्तर। देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर आपका 28 है, इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लोक सेवा यानी संघ लोक सेवा आयोग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर दोस्तों ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 29 बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन से संसदीय समिति में राज्यसभा का कोई भी सदस्य जो है शामिल नहीं होता है? तो नहीं होता है तो प्राकलन समिति आपका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट आंसर हो जाएगा प्राकलन समिति। भारत के संविधान में अब तक कितने संशोधन कराए जा चुके हैं? देखिए भारत के संविधान में देखेंगे तो कितने बार जो है संशोधन कराए जा चुके हैं, तो ये आपका हो जाएगा 122 बार। कितना हो जाएगा दोस्तों? 122 बार। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? 30 का जो है ए राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय राजनीतिक पार्टी भारतीय राजनीतिक पार्टी एआईटीसी का पूरा नाम क्या है? देखिए इसका पूरा नाम देखेंगे तो आपको हो जाएगा ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आप देखेंगे तो ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन जो है लोकायुक्त और उपलोकायुक्त को नियुक्त करते हैं? क्या होगा आंसर? देखिए इसका आंसर देखेंगे तो आपका यूटी संबंधित राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश के राज्यपाल या फिर उपराज्यपाल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है बत्तीस का ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा किया गया है? कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना आप देखेंगे तो सर विलियम जोन्स हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तैंतीस का तो हमारा यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा, सर विलियम जोन्स। पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौहत्तर में हेस्टिंग के सहयोग पर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किया था। आगे हमारा है कि एक अंग्रेजी दार्शनिक और चिकित्सक जॉन लॉक के अनुसार कौन सा एक जो है प्राकृतिक अधिकार नहीं है? देखिए प्राकृतिक अधिकार नहीं है तो मत देने का अधिकार आपका नहीं है। दोस्तों आपका बिहार टेक्नीशियन का भी एक वैकेंसी आया हुआ है जो कि मैंने कल एक सेट एस के झा का करवाया था, और कल से हो सके तो आपका जो है प्रीवियस ईयर जो आपका क्वेश्चन बैंक निकाला गया है उसको भी हम कंटिन्यू करने का प्रयास करेंगे। बस आप सभी लोग का एक सपोर्ट चाहिए क्योंकि वीडियो बनाने में मेहनत लगता है। आप लोग लाइक किया कीजिए, बाकी और लोग को भी शेयर किया, किया कीजिए ताकि वो लोग भी अपना एक वीडियो के माध्यम से अपना रिवीजन कर पाएँ। ठीक है, किस वर्ष में सारागढ़ी, सारागढ़ी का युद्ध जो है लड़ा गया था, कौन से वर्ष में? तो दोस्तों आप सब लोग अच्छे से याद रखिएगा, ये आपका हुआ था अठारह सौ संतानवे में हुआ था। ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। डेट अगर आप याद रखते हैं तो बारह सितंबर अठारह सौ सतानवे, संतानवे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला हमारा प्रश्न है कि आईसीएस, आईसीएस में चयनित होने वाले पहले भारतीय कौन थे? देखिए पहले भारतीय देखेंगे तो ये आपके हो जाएंगे सत्येंद्र नाथ टैगोर। सत्येंद्र नाथ टैगोर ऑप्शन नंबर आप देखेंगे छत्तीस का तो डी सही उत्तर हो जाएगा, सत्येंद्र नाथ टैगोर। इनका जन्म जो है एक जून अठारह सौ बयालीस में कलकत्ता में हुआ था। ये रविन्द्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे, ये भी आप अच्छे से याद रखिएगा। औसत आय को डैश भी कहा, यानी औसत आय को हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसको हम कहते हैं प्रति व्यक्ति आय भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पर कैपिटल इनकम कहते हैं। ठीक है, पर कैपिटा इनकम कहते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि मुद्रा क्या है? देखिए मुद्रा आप देखेंगे तो विकास और पुनर्वित्त एजेंसी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे अड़तीस का तो हमारा ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कुटीर ज्योति योजना किससे संबंधित है? देखिए कुटीर ज्योति योजना आप देखेंगे तो ये आपका किससे संबंध रखता है?
उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही उत्तर हो जाएगा। बोला कि गरीबी रेखा से निचले स्तर के ग्रामीण परिवारों को बिजली देना। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर जो है सी सही उत्तर हो जाएगा। अब आते हैं चालीस पे। इनमें से कौन से एक किशोर लड़कों को सशक्त बनाने के लिए जो है केंद्र प्रायोजित कर योजना है, केंद्र प्रायोजित योजना है, तो इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो ये आपका सक्षम हो जाएगा। क्या होगा? सक्षम। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। आगे हमारा है निम्नलिखित में से किस वस्तु या सेवा पर जीएसटी लागू नहीं है। देखिए जीएसटी लागू नहीं है तो आपका दोस्तों इसमें देखेंगे तो शराब पर जो है आपका जीएसटी लागू नहीं है, बाकी ऑटोमोबाइल पर है, सैलून सेवाएं पर है और रेस्तरा सेवा, रेस्तरा यहाँ पे यहाँ पे देखिए रेस्टोरेंट हो जाएगा, रेस्टोरेंट सेवाओं पर भी आपका जीएसटी लागू है, लेकिन शराब पर लागू नहीं है। भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष क्या है? देखिए भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष पूछ रहा है। उत्तर देखेंगे तो आपका जुलाई जून हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री की उज्ज्वला योजना की यानी उज्ज्वला योजना जो है आपका किससे संबंधित है? तो ये आपका सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों को एलपीजी गैस के वितरण से हो जाएगा। ऑप्शन जो है 43 का ए राइट आंसर हो जाएगा। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? देखिए विद्युत आवेश का एसआई मात्रक आप देखेंगे तो ये आपका कूलाम होगा। क्या होगा? कूलाम। ऑप्शन नंबर जो है 44 का सी सही हो जाएगा। अगला है कि मीटर जो वाहन की चाल मापता है वो डैश कहलाता है। बताइएगा वो क्या कहलाता है? तो वो एक प्रकार से आपका देखा जाए तो ओडोमीटर हो जाएगा, पथ मापी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा ओडोमीटर। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देख लेते हैं। एक अश्वशक्ति लगभग डैश वाट के बराबर होता है, वो कितने वाट बराबर होता है अश्वशक्ति? तो ये आपके 750 वाट के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका यहाँ पर 46 का बी सही आंसर हो जाएगा। इस इकाई का प्रयोग जो है सामान्यतः किसी इंजन या फिर मोटर की शक्ति मापने के लिए किया जाता है। अगला है गुरुत्वाकर्षण के संदर्भ में जी को क्या कहा जाता है? कैपिटल जी को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसको हम जो है गुरुत्वीय स्थिरांक कहते हैं। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका सैंतालीस का ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जीरो डिग्री केल्विन किसके बराबर होता है? तो ये किसके बराबर होता है? तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे अड़तालीस का तो बी राइट आंसर होगा। एक पेरिस्कोप का उपयोग करता है। दोस्तों एक पेरिस्कोप का उपयोग करता है। उनचास का उत्तर देखेंगे तो दो समतल दर्पण का हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका जो है उनचास का बी सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि जब मिश्रण में पानी में मिलाने के बाद भारी घटक नीचे बैठ जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? बताइएगा, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको हम जो है दोस्तों अवसादन कहते हैं। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर जो है डी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसका पीएच मान जो है सात है? इनमें से आपका किसका पीएच मान सात है तो ये आपका शुद्ध जल का हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे इक्यावन का तो ए राइट आंसर हो जाएगा। शुद्ध जल का दोस्तों जो पीएच मान है वो आपका सात है। अगला है कि तांबे का परमाणु क्रमांक क्या है? तांबे का परमाणु क्रमांक क्या है? क्या होगा इसका आंसर? इसका सही आंसर आप देखेंगे बावन का तो आपका उनतीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उनतीस। ऑप्शन नंबर सी होगा। इसका जो एक रासायनिक चिन्ह की बात करते हैं तो आपका सी यू होता है। निम्नलिखित गैसों में से किसकी कमरे के तापमान पर पानी में सर्वाधिक घुलनशीलता होती है? घुलनशीलता होती है बताइएगा। तो इसका उत्तर देखेंगे तो आपका यह अमोनिया जो है सही उत्तर हो जाएगा। Option number C right answer हो जाएगा। अमोनिया एक मिश्रण सॉरी अमोनिया एक जो है तीक्ष्ण गंध वाली रंगहीन गैस होता है, यह हवा से हल्की होता है। आगे प्रश्न है, ग्रेफीन है तो कार्बन का अवरूप दोस्तों ये आपका ग्रेफीन होता है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। पचपन नंबर देख लेते हैं, जब डैश निकेल और क्रोमियम के साथ मिश्रण मिश्रित होती है तो हमें स्टेनलेस स्टील प्राप्त होता है। स्टेनलेस स्टील प्राप्त होता है तो ये आपका लोहा जो है सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है पचपन का सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया जो है ऊष्माक्षेपी है? इनमें से कौन सी प्रक्रिया आपका ऊष्माक्षेपी है तो ये आपका श्वसन हो जाएगा। क्या होगा? श्वसन। ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा श्वसन। निम्नलिखित में से कौन सा संयोजक ऊतक नहीं है? संयोजक ऊतक नहीं है तो इसमें देखेंगे तो आपका कंकाल पेशी आपका संयोजक ऊतक नहीं है, बाकी अस्थि है, रक्त है और उपास्थि भी इसमें आपका शामिल है। इसमें आप देखेंगे दोस्तों तो जबकि यहाँ पर देखिए कंकाल पेशी को रेखी ऊतक भी कहते हैं, यह पेशी ऊतक से बना होता है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी आहार नालिका है? देखिए आहार नलिका है बताइएगा, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? तो ग्रास नली हो जाएगा, इसोफेगस हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका यहाँ पर अंठावन का डी राइट होगा। मानव मूत्र का पीला रंग डैश की वजह से होता है। देखिए मानव मूत्र का जो रंग जो है दोस्तों पीला हो जाता है तो आपका हो जाएगा यूरोक्रोम की वजह से। किसकी वजह से? यूरोक्रोम की वजह से। ऑप्शन नंबर देखेंगे 59 का तो डी सही उत्तर हो जाएगा यूरोक्रोम। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है सामान्यतः विषाणुओं द्वारा होता है? देखिए सामान्यतः विषाणुओं के द्वारा होता है तो आपका डेंगू बुखार जो है विषाणु के यानी वायरस की वजह से होता है। राइनो वायरस जो है आपका जुकाम खसरा की बात करते हैं तो आपका हो जाएगा मिजल्स वायरस हो जाएगा, चेचक जो है आपका वेरियोला वायरस। तो ये सब आप अच्छे से याद रखिएगा। आते हैं अगले प्रश्न पे। देखिए तिब्बत कैलेंडर के ग्यारहवें महीने के पहले दिन लद्दाख क्षेत्र में प्रतिदिन कौन सा त्यौहार जो है मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा लोसार त्यौहार। क्या हो जाएगा? लोसार त्यौहार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा, लोसार त्यौहार। निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय नर्तक या फिर नर्तकी है? बताइए क्या होगा इसका उत्तर। आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर जो है सी सही उत्तर हो जाएगा, Sonal Mansingh. Sonal Mansingh option number C. आगे प्रश्न देखेंगे, प्रसिद्ध संगीतकार सिक्किम आ, क्या लिखा गया है, सिक्किल माला चंद्रशेखर का संबंध, सिक्किल माला चंद्रशेखर का चंद्रशेखर का संबंध निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से है? इनमें से किस वाद्य यंत्र से है? उत्तर देखेंगे तो आपका बांसुरी से ये संबंध रखते हैं, फ्लूट। ऑप्शन नंबर आपका देखा जाए तो डी हो जाएगा। अगला है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है आत्मकथात्मक कार्य है जो कोलंबिया विश्वविद्यालय में एक पाठ्य पुस्तक के रूप में प्रयोग किया जाता है? यूएस। क्या होगा इसका उत्तर बताइएगा। देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे 64 नंबर का तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा वीजा की प्रतीक्षा। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पर डी राइट ऑप्शन नंबर आपका बी सही सही उत्तर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? देखिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आप देखेंगे तो 21 जून को मनाते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी सही उत्तर हो जाएगा। किस भारतीय ने वर्ष 2014 में नोबेल नोबेल शांति पुरस्कार जीता है? देखिए नोबेल का शांति पुरस्कार जीता है, बताइएगा क्या होगा इसका उत्तर? तो कैलाश सत्यार्थी हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? कैलाश सत्यार्थी। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट आंसर हो जाएगा। पाकिस्तान की नारी शिक्षा कार्यकर्ता मलाला यूसुफजई के साथ जो है सम्मिलित रूप से प्रदान किया गया। उन्होंने बचपन बचाओ आंदोलन की स्थापना किया था। आगे प्रश्न है कि अफगानिस्तान सार्क में किस वर्ष जो है शामिल हुआ था? अफगानिस्तान, देखिए सार्क की स्थापना जो है 8 दिसंबर 1985 में, यानी अठारह उन्नीस सौ पचासी को ढाका में हुआ था। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। सार्क की स्थापना के समय जो है इस संगठन में सात देश भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव और श्रीलंका। अफगानिस्तान की बात करते हैं तो 2007 में जो है आपका ये शामिल हुआ था सार्क में, तो ऑप्शन नंबर आपका बी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि 1930 में प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो ये आपका कनाडा में हुआ है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो अट्ठासी अड़सठ का हमारा यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा, कनाडा। ठीक है, नोट कीजिएगा, भूलिएगा नहीं। नेहरू स्मारक संग्रहालय एवं पुस्तकालय निम्न में से किस स्थान पर स्थित है? कौन से स्थान पर स्थित है? तो ये आपको नई दिल्ली में देखने को मिलता है। कहाँ पर? नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही उत्तर हो जाएगा, नई दिल्ली।
अगला प्रश्न है, बोला है कि बाइलाकुप्पे मठ नामद्रोलिंग भारत के किस राज्य में स्थित है? देखिए भारत के ये आपको देखने को मिलता है कर्नाटक राज्य में। कहाँ पर? कर्नाटक राज्य में। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। इंग्लिश चैनल पार करने वाला पहला भारतीय कौन था? देखिए पहला भारतीय आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा मिहिर सेन होगा। क्या होगा दोस्तों? Mihir Sen. Option number B सही उत्तर हो जाएगा मिहिर सेन। अगला कि हुमा का झुका हुआ मंदिर डैश को समर्पित किया गया है। किसको समर्पित किया गया है? तो ये आपको हो जाएगा शिव जी को समर्पित किया गया है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी सही उत्तर हो जाएगा शिव। अगला प्रश्न है कि चेरी पिकिंग शब्द जो है किस खेल में उपयोग किया जाता है? चेरी पिकिंग, तो इसका सही आंसर बताइए क्या होगा? इसका सही आंसर आप देखेंगे तो बास्केटबॉल होगा। क्या होगा? बास्केटबॉल। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला कि पादप जगत में फर्न और फर्न सहयोगी किस समूह से संबंधित है? किस समूह से संबंधित है? तो ये आपको जगह टेरिडोफाइटा से। किससे दोस्तों? टेरिडोफाइटा से। ऑप्शन नंबर आपका डी राइट होगा। अगला प्रश्न है कि A L U A L U computer के डैश का एक हिस्सा है, यानी किसका वो आपका हिस्सा है? सही उत्तर आपका हो जाएगा प्रोसेसर का है। किसका? प्रोसेसर का। निम्नलिखित में से कौन सी उच्च गति अर्धचालक मेमोरी है जो सीपीयू की गति को बढ़ा सकती है? देखिए सीपीयू की गति को बढ़ा सकती है तो ये आपको हो जाएगा केस मेमोरी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका यहाँ पर जो है डी सही उत्तर हो जाएगा। कोडित निर्देशों की सूची कहाँ, सूची जो है कहा जाता है किसको? तो ये कहते हैं आपका कंप्यूटर प्रोग्राम को कहते हैं। ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। इनमें से कौन सा एक जो है वेब ब्राउजर नहीं है? वेब ब्राउजर नहीं है तो देखिए आपका लिनक्स आपका नहीं है, बाकी क्रोम है, सफारी है और फायरफॉक्स भी इसमें आपका शामिल है। किसी पारिस्थितिकीय के निर्माण में शामिल होते हैं। उत्तर आप देखेंगे 79 का तो हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जैविक और अजैविक घटक होगा। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे 79 का तो बी हो जाएगा। दोस्तों इसमें आप देखेंगे अगला प्रश्न हमारा है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष में जो है शुरू किया गया था? प्रोजेक्ट टाइगर तो ये आपका कब शुरू किया गया था बताइएगा। तो ये आपका शुरू हुआ था वर्ष 1973 में ये आपका शुरू हुआ था। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। फरवरी 2023 में किस स्थान पर खेलो इंडिया शीतकालीन खेल 2023 का जो है आयोजन किया गया है? उत्तर आपका हो जाएगा इक्यासी का गुलमर्ग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अमृत नगरोत्थान योजना किस राज्य में जो है लागू किया गया है? किस राज्य में लागू हुआ है? तो ये आपको कर्नाटक में लागू हुआ है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका बी सही उत्तर हो जाएगा कर्नाटक। फरवरी 2023 में जस्टिस सोनिया गोकानी किस राज्य की पहली महिला जो है मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो ये बनी है गुजरात की। कहाँ की? गुजरात की। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका डी सही उत्तर हो जाएगा, गुजरात होगा। किस देश ने national green fiscals fiscal initiative policy framework launch किया है?
आंसर हो जाएगा केन्या हो जाएगा। क्या होगा? Kenya. Option number A right होगा। फरवरी 2023 में केंद्र सरकार ने पीएम कुसुम योजना को किस वर्ष के लिए जो है बढ़ा दिया है, यानी कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया है? तो ये बढ़ा दिया है 2026 तक। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका सी सही उत्तर हो जाएगा। 20 फरवरी 2023 को घोषित किया गया दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार में किस फिल्म ने जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? उत्तर हो जाएगा the Kashmir file. The Kashmir file option number B right होगा। फरवरी 2023 में यूट्यूब के, यूट्यूब के सीईओ के रूप में किसे जो है नियुक्त किया गया है? तो अभी जो है इसका सही उत्तर देखेंगे सत्ता सतासी का तो आपका Neel Mohan, option number A right हो जाएगा। फरवरी 2023 में निम्नलिखित में से किसे अपना सोशल स्टॉक एक्सचेंज लॉन्च करने के लिए सेबी से हरी झंडी मिली है? उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी राइट आंसर हो जाएगा। फरवरी 2023 में आर्द्रभूमि बचाओ अभियान की शुरुआत किसने किया है? तो ये शुरुआत किसके द्वारा किया गया है? तो देखेंगे इसका उत्तर तो, तो हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा, भूपेंद्र यादव। भूपेंद्र यादव ऑप्शन नंबर देखेंगे आपका तो सी सही उत्तर हो जाएगा। फरवरी 2023 में भारत ने I two U two business forum के एशिया पर आई यानी ए I am four सी में शामिल हुआ। इसे क्या उसे कहा यानी कहाँ पर जो है आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था आपका अबू धाबी में। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी होगा। दोस्तों यहीं पर हमारा सेट समाप्त होता है। इसके बाद देखेंगे तो 10 क्वेश्चन आपको पता है मैथ रीजनिंग का आता है, तो यहाँ से आप जो है क्वेश्चन बना सकते हैं। इसका डिस्कशन भी बहुत ही बेहतरीन दिया गया है, आराम से आप जो है इसको बना सकते हैं। दोस्तों कैसा वीडियो लगा है कमेंट कीजिएगा, और आप सभी लोग यहाँ पर जो है अपना स्कोर बता सकते हैं कि आप लोगों ने कितना स्कोर किया है, और वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।